मेरी वाइफ जब लहसुन के छिलके फेंकने जा रही थी तो मैं हैरान हो गया। मैंने उससे बोला कि इतने काम की चीज़ भला कौन फेंकता है? तो मेरी वाइफ बोलती है कि भला लहसुन के छिलके किस काम आ सकते हैं, ये तो बेकार होते हैं। तो मैंने बोला कि यह बेकार नहीं होते हैं, इनसे हम बहुत ही ख़ास एक ऐसी चीज़ बना सकते हैं जिससे हमारे ढेर सारे पैसे बचेंगे। ढेर सारे तो क्या, बहुत सारे पैसे बचेंगे और ये इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो मेरी वाइफ बोलती है कि आप मजाक मत कीजिए। तो मैंने बोला कि तुम बस पाँच मिनट रुको, मैं तुम्हें बता देता हूँ। तो मैंने उसे बताया कि पहले एक बड़ा सा बाउल ले लो और ये सारे छिलके तुम उसके अंदर ऐड कर दो। तो वैसा ही मेरी वाइफ ने किया और फिर मैंने बोला कि तुम इसके अंदर पानी ऐड कर दो। मेरी वाइफ ने पानी ऐड कर दिया और फिर मैंने कुछ मिर्ची के जो छिलके होते हैं उनको लिया और मैंने बोला कि ये छिलके भी इसमें बहुत काम आएंगे और इससे हमारे ढेर सारे पैसे बचेंगे। तुम एक काम करो, ये जो सारे के सारे छिलके हैं वो भी तुम इसके अंदर ऐड कर दो। और मैंने बोला कि थोड़ी बहुत घर पे मिर्ची और बची हुई होगी, वो भी तुम जल्दी से भाग के जाओ और ले आओ। तो मेरी वाइफ वो मिर्ची ले आती है और मैंने बोला कि अब जो ये मिर्ची है अब इसका भी तुम्हें इस्तेमाल करना है, इसकी जो ऊपर वाली ये डंठल है वो भी तुम्हें कट करके इसके अंदर डाल देनी है। तो मेरी वाइफ बोल रही है कि क्यों तुम मिर्ची ख़राब कर रहे हो और क्यों आप ऐसे मिर्चियाँ और पानी लहसुन के छिलकों से क्यों हमें बेवकूफ़ बना रहे हैं। तो मैंने बोला कि मैं बेवकूफ़ नहीं बना रहा हूँ, तुम बस दो मिनट का इंतज़ार करो, मैं तुम्हें सारी चीज़ें बता देता हूँ। तो मैंने उसे बोला कि लहसुन की कलियाँ छिली हुई है वो भी तुम ले आओ और एक मिर्च तुम इसमें ऐड कर दो उसके छोटे-छोटे टुकड़े करके। तो मेरी वाइफ बोलती है कि चलो ठीक है, मुझे पता है आप मेरा टाइम वेस्ट कर रहे हो। तो मैंने बोला कि टाइम वेस्ट नहीं कर रहा हूँ, अब तुम इसे जल्दी से कूटो। तो मेरी वाइफ बोलती है कि यार आप मेरे साथ सच में अब तो मजाक कर रहे हो। मैं बोल रहा हूँ मजाक नहीं कर रहा यार, तुम वेट तो करो। तो मेरी वाइफ बोलती है कि ये लो मैंने कूट दिया। तो मैंने बोला हाँ चलो ठीक है। और ये आज हमारे व्यूवर्स के भी इतने ज़्यादा काम आने वाली है, घर की जो महिलाएँ होती हैं उनको बेहद ही ज़्यादा इससे आराम मिलेगा। अब एक काम करो, तुम इसको मिश्रण को जो हमारे लहसुन के छिलके और जो हमने मिर्ची के छिलके डाले थे उसी में ऐड कर दो। तो मेरी वाइफ उसमें ऐड कर देती है और फिर मैंने बोला कि तुम इसे अब अच्छे से मिक्स कर दो। तो मेरी वाइफ उसे अच्छे से मिक्स भी कर देती है। अब मैंने बोला कि इसे तुम सुबह तक अब ढक के छोड़ दो, अब हम सुबह इसका इस्तेमाल करेंगे। तो मेरी वाइफ उसे ढक के रख देती है और लगभग हमने इसे बारह से तेरह घंटे तक भिगो के रखा। तो बारह से तेरह के घंटे बाद इसका कुछ इस तरीके से पूरा का पूरा कलर जो है वो चेंज हो गया। आपको कुछ येलो शेप में यह दिखाई देने लग जाएगा। ज़्यादा नहीं होगा पर हाँ थोड़ा बहुत मान लो जो पानी का कलर है पता चलेगा आपको कि हाँ इतना कलर चेंज हो जाता है। फिर मैंने मेरे वाइफ को बोला कि अब तुम एक काम करो, छलनी की मदद से अलग कटोरी में इसे छान लो। मेरी वाइफ बोल रही है कि हाँ चलो ठीक है, छान तो लूँगी, लेकिन इसका हम करेंगे क्या, ये किस काम आएगी। तो मैंने बोला कि तुम्हें अब एक काम करना है, इस तरह की कोई भी खाली बोतल ले लेनी है जो आपके घर में यूज़ ना आए। जैसे हमारे घर में ये बोतल यूज़ नहीं होती है तो मेरी वाइफ बोलती है कि हाँ तो तुम एक काम करो, इसके अंदर ये सारा का सारा पानी तुम इसके अंदर ऐड कर दो। मेरी वाइफ बोलती है चलो ठीक है, पर ये इसका हम इस्तेमाल कहाँ करेंगे, किस चीज़ में करेंगे? तो मैंने बोला बस तुम एक मिनट और रुक जाओ, मैं तुम्हें सारी चीज़ें बता देता हूँ। तो फाइनली मेरी वाइफ ने इस बोतल के अंदर सारा पानी डाल दिया था। फिर मैंने बोला इसका जो फुहारा है वो ले आओ और इसका इस्तेमाल हम जहाँ वहाँ करेंगे जहाँ हमारे घर में मच्छर मक्खियाँ ये सारी चीज़ें आती हैं। तो इसमें जो हमने मिर्ची लहसुन का जो कहते हैं, इनकी गंध जो होती है वो बहुत ही ख़तरनाक होती है, वो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और इसके कारण यह हमारे घर के आसपास भी नहीं भटकेंगे और यह बनाकर हम बहुत ही आसानी से तैयार भी कर सकते हैं। तो मेरी वाइफ बोलती है कि हाँ आपने बिल्कुल सही कहा, ऐसा तो मैंने भी सुना था। तो मेरी वाइफ बोलती है कि सही में यार आपने तो मेरा टाइम वेस्ट नहीं किया, मुझे लगा कि आप मेरा टाइम वेस्ट कर रहे थे। तो दोस्तों आपको भी अगर मच्छर मक्खियाँ परेशान कर रही है, अगर आज की हमारी ये ट्रिक आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को दोस्तों आंख बंद करके कर दीजिए लाइक, शेयर और कमेंट, और जाने से पहले हमारे पेज को कर लीजिए फॉलो, क्योंकि ऐसी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहता हूं। अब मैं चलता हूं दोस्तों, मुझे दीजिए अलविदा। आप अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बाय, टेक केयर, अलविदा।